प्रश्न संख्या 106 प्रश्न संख्या 106 में कथन दिया है एम कॉपीराइट टी के। एम कॉपीराइट टी का मतलब क्या हो गया? एम कॉपीराइट टी का मतलब हो गया एम या तो छोटा है या बराबर है टी के। कैसे? तो यहाँ पे देख लें, एम कॉपीराइट टी का मतलब क्या हो गया? पी कॉपीराइट टी का मतलब क्या होता है? पी बड़ा सन, बड़ा नहीं है, बड़ा नहीं है तो मतलब छोटा या बराबर है। ठीक, दूसरा कथन दिया है के परसेंटेज टी के। के परसेंटेज टी का मतलब क्या हो गया? के बड़ा है टी से। के परसेंटेज टी, परसेंटेज वाला देख लें यहाँ पे, तो परसेंटेज का मतलब होता है ना तो छोटा ना बराबर, मतलब क्या है? बड़ा है। ठीक, तीसरा ऑप्शन दिया है, तीसरा कथन दिया है के एट द रेट एन के, यानी के जो है छोटा है एन से। ये तीन कथन दिए हुए हैं। निष्कर्ष कह रहा है कि एन परसेंटेज एम के, एन परसेंटेज एम के, यानी एन बड़ा है एम से, एन जो है वो एम से बड़ा है। अब देखिए एन के से बड़ा है, के टी से बड़ा है और टी जो है एम से बड़ा है, तो एन एम से बड़ा होगा ही होगा, यानी क्या हो गया ये ट्रू। पहला जो निष्कर्ष है वो ट्रू है। दूसरा निष्कर्ष के एम से बड़ा है, दूसरा निष्कर्ष के एम से बड़ा है। के देखिए टी से बड़ा है और टी एम से बड़ा है, तो के एम से बड़ा होगा ही होगा, के एम से बड़ा होगा, के एम से बड़ा होगा, ये भी ट्रू है। तो ये दोनों निष्कर्ष ट्रू हैं भाई। पहला निष्कर्ष के परसेंटेज एम, एन परसेंटेज एम, तो एन परसेंटेज एम जो है वो भी ट्रू है, और के परसेंटेज एम, परसेंटेज का मतलब होता है ना बड़ा होना, दिया ऊपर, तो इस तरीके से ये दोनों निष्कर्ष सही है। तो सही उत्तर इसका क्या हो गया? इसका उत्तर हो गया दोनों निष्कर्ष ई वाला, दोनों निष्कर्ष एक और दो सत्य है, ऑप्शन ई इसका सही उत्तर हो गया।